हेलो बच्चों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे Union Pathsala. एंड मैं आज class 6 का class 6 का Data handling चैप्टर डिस्कस करूंगा, जो कि ये 3 पार्ट में video होगा। आज मैं इसका पहला पार्ट आप लोग के सामने प्रस्तुत करूंगा। एंड बहुत से बच्चों को इस चैप्टर में Data handling में बहुत तकलीफ़ होती है और उन्हें समझ नहीं आता एक्चुअली में ये होता क्या है। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि डाटा, डाटा वर्ड क्या होता है। कोई भी चीज़ का हम कलेक्ट करते रहे डाटा, जैसे घर पे हुआ, जैसे मान लीजिए आज का टेम्परेचर क्या हुआ, तो, अ, से-, 7 डे होता है वीक में, एक वीक में एक वीक का हम लोग डाटा कलेक्ट करेंगे कि पर मंडे को, ट्यूसडे को, मंडे को कितना टेम्परेचर रहा, 26 डिग्री सेल्सियस, 27 डिग्री सेल्सियस। तो ऐसे हम लोग डाटा कलेक्ट करते हैं और हैंडलिंग और उस डाटा को हैंडल करते हैं कि कंपेयर करते हैं अदर डाटा से कि अगला हफ्ता कैसा हम लोग का मौसम रहा। तो उससे क्या होता है कि कंपैरिजन स्टार्ट हो जाता है। तो ये Data handling में हम लोग क्या-क्या सीखेंगे, इसका लर्निंग आउटकम क्या होगा। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि डाटा होता क्या है, नो अबाउट डाटा, डाटा के बारे में जानेंगे। फिर जानेंगे collect and record raw data, raw data क्या होता है, organise data using table and tally mark, हम लोग कैसे किस तरह से ऑर्गेनाइज कर पाएंगे टेली मार्क थ्रू और टेबल के थ्रू डाटा को। फिर represent data using pictograph and interpreted pictograph, ठीक है। एंड लास्टली इसमें हम लोग पढ़ेंगे represent data using bar graph and interpret bar graph. Bar graph जो ऐसा होता है, ये बार ग्राफ हम लोग बार ग्राफ में समझेंगे कि डाटा को कैसे कलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन देखते हैं इस चैप्टर का, Data handling का क्या होता है। जैसे कि हमको टेम्परेचर ऑब्जर्व करना है, ठीक है, तो टेम्परेचर ऑब्जर्व करना है तो सबसे पहले हम लोग बना लिए बॉक्स, जिसमें टाइम लिखे, टेम्परेचर लिखे। तो आज का टाइम जो भी टाइम होगा, 7 बजे, 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, हम लोग 12 बजे तक का समय लिख दिए हैं। सुबह सुबह का ए एम, ए एम, एम, फिर लास्ट में पी एम होता है। तो 7 बजे हम लोग टेम्परेचर ऑब्जर्व किया 28 डिग्री, फिर 31 degree, 36 degree, 38 degree, 40 degree and 48 degree. फिर अगला दिन का फिर इसी कंपेरिजन में हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। ये जो भी डाटा होता है ना, वो हम लोग न्यूमरिक में ऑब्जर्व करते हैं, कोई भी न्यूमरिक वैल्यू में। ऐसा नहीं कोई ये इमेजिनरी नंबर हो, मन में ही सोच रहे हैं, ऐसा नहीं। हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं पेन पेपर कॉपी जहाँ पे भी आप रिप्रेजेंट। दूसरी बात कि डाटा का मतलब होता क्या है, एक्चुअली हम लोग डिफाइन करते हैं अब डाटा को, डाटा होता क्या है। और data is a collection of facts, ठीक है। देखिए यहाँ पे फैक्ट की बात कहा, कोई इमेजिनरी बात नहीं है, जो रियल लाइफ में है उसी की बात हो रही है। फिगर, Which give us some numerical information. जो मैंने कहा कुछ न्यूमरिक इंफॉर्मेशन हम लोग को बता दें। देखिए ये भी सारा क्या है, न्यूमरिक वैल्यू ही है तो है, कोई भी इमेजिनरी चीज़ थोड़ी है कि हाँ हम इसको इमेजिन कर लिए कि ऐसा डाटा मैंने जैसे मान लीजिए कल भगवान को देखा, तो क्या है, कोई तरह का डाटा थोड़ी हुआ। जब तक उसको रियल लाइफ में हम लोग रिप्रेजेंट नहीं करते, रियल लाइफ में समझते नहीं हैं, वो डाटा नहीं हुआ। हम लोग फैक्ट्स, फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं, फैक्ट्स और फिगर्स के बारे में, ठीक। तो अब इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले Collection of data, कितना प्रकार का डाटा कलेक्शन होता है। सबसे पहला है टेकिंग मेजरमेंट इन एक्सपेरिमेंट, ठीक है, टेकिंग मेजरमेंट इन एक्सपेरिमेंट। फिर दूसरा observing outcome event, observing outcome event, conducting survey, कोई भी तरह का हम लोग सर्वे उर्वे करते हैं, मान लीजिए रेलवे स्टेशन और रोड पे, तो कहीं ना कहीं कोई प्लेस पे हम लोग गाड़ी को काउंट करेंगे कि यहाँ कुछ चौराहा से कि कितना गाड़ी रोज़ पार होता है। रेलवे स्टेशन में क्या कर सकते हैं, या एयरपोर्ट में, एयरपोर्ट में क्या हम डाटा कलेक्ट कर सकते हैं कि कितना पैसेंजर रोज़ आ रहा है, उससे हम लोग को एवरेज पता चल जाएगा। ऑब्जर्विंग आउटकम जैसे कि डाइस होता है, ठीक है, अब हम लोग लूडो खेलते हैं और भी अलग-अलग डाइस का गेम खेलते हैं, तो उसमें क्या हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि आ, आ, डाइस पे के क्या प्रिडिक्ट आउटकम क्या क्या आ रहा है, कभी छः आ गया, कभी चार आ गया, कभी पाँच आ गया, कभी छः, छः चार दो, कुछ भी आ सकता है। ये ऑब्जर्व करते हैं इसका आउटकम क्या होता है। और जैसे टेकिंग मेजरमेंट इन एक्सपेरिमेंट, तो अलग अलग हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं कि हर बार देखते हैं कि उसका आउटकम क्या निकल के आता है। मान लीजिए कि कोई पौधा लगाएँ, यहाँ पे लगाएँ अपने घर पे, फिर सेम पौधा को कहीं और लगाएँ, वही सेम पौधा को, तो यहाँ का आउटकम कुछ और निकलेगा और यहाँ का आउटकम कुछ और निकलेगा। फिर रीडिंग स्टैटिकल पब्लिकेशन, मतलब इसका मतलब ये है कि जो भी गवर्नमेंट का डाटा होता है, जैसे कि हम लोग कोई इकोनॉमिक का बात कर लिए, हम लोग का इकोनॉमिक का बात कर लिए कि मान लीजिए हम लोग का पॉपुले हम लोग कंट्री का पॉपुलेशन क्या है, अभी तो सबसे पूरा वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हम ही लोग कंट्री है, तो लार्ज स्केल पे हम लोग सर्वे कर रहे हैं जो कि स्मॉल स्मॉल एरिया में होता है। मतलब सबसे पहले हम लोग स्मॉल जगह से सर्वे करते हैं, छोटे छोटे गांव, छोटे शहर से हम लोग डाटा कलेक्ट करते हैं, फिर उसको पब्लिश करते हैं, गवर्नमेंट के डाटा में मैच करते हैं। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात हुई किसकी, गवर्नमेंट से रिलेटेड जो डाटा हम लोग कलेक्ट करते हैं, जो गवर्नमेंट के पास डाटा होता है उसको स्टैटिक्स, वो डाटा को हम लोग रीडिंग स्टैटिकल पब्लिकेशन बोलते हैं। ठीक है, आइए कुछ क्वेश्चंस देखते हैं और ये क्वेश्चंस क्या हमें बताते हैं, और जो भी मैंने बताया ये क्वेश्चन से आपको एकदम पूरा क्लियर हो जाएगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। ठीक है, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पढ़िए। Shruti wanted to determine whether a dice was biased. She tossed the die 120 times and recorded the result. ठीक है, श्रुति को ये लड़की है, वो 120 बार डाइस को रोटेट की और क्या रिजल्ट उसका निकला। तो क्वेश्चन हमसे क्या कर रहा है, what kind of data collection method did she use, कौन सा ये मेथड यूज़ कर रही है। तो आपको अभी मैंने बताया कि डाइस जब रोटेट कर रहा है तो कौन सा डाटा हम लोग यूज़ कर रहे हैं, कौन सा, ऑब्जर्विंग आउटकम इवेंट। तो हम लोग यहाँ पे वही लिखेंगे आंसर कि इसका क्या हो जाएगा, ऑब्जर्विंग आउटकम्स। ठीक है, ये अपना आंसर हुआ। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा, what are the possible result in each toss. तो क्या क्या रिजल्ट पॉसिबल हो सकता है। तो एक डाइस में छः ही तो होता है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पाँच हो सकता है और छः हो सकता है। यही पॉसिबल आउटकम तो निकलेगा, इसके अलावा तो कोई और आउटकम नहीं निकल सकता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये important question. A teacher wanted to find out the number of class six, class six student who have birthday falling in each of this twelfth month. He collect the data in the following way. कैसे डाटा कलेक्ट करता है भाई, देखते हैं। Checking the data of birth of each student in the class register. ठीक है, तो सबसे पहले क्या करता है, checking the data of birth, कौन कौन है, किसका किसका बर्थ हुआ, जिस पॉपुलेशन से ये रिलेटेड हुआ, student in the class register, class register में कौन कौन सा, तो इसमें हम लोग चौथा नंबर का जो था रीडिंग स्टैटिकल पब्लिकेशन, ये डाटा हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, अगला क्या क्वेश्चन बोलता है, asking the student to raise their hands if their birthday fall within a certain month. ठीक है, सर्टन मंथ, एक स्टूडेंट से पूछा गया कि अपना हाथ रेज करो if the birthday fall within a certain month. तो यहाँ पे क्या है, आउटकम्स कुछ निकल के आ रहा है। ठीक है, ऑब्जर्व कर रहे हैं, ऑब्जर्विंग आउटकम्स। ठीक है, lastly designating a perform and getting the student to fill their birth date and return the form to him. ठीक है, तो लास्टली में क्या बोल रहा है कि एक फॉर्म है आगे, getting the student to fill their birth date, सब अपना बर्थ डेट फिल कर रहा है and return the form to him, और उसके बाद अपना सारा बर्थडे फिल करके उसको फॉर्म को वापस कर दे रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, ये कुछ हम लोग सर्वे टाइप का चीज़ कर रहे हैं, सर्वे, सर्वे ना हो रहा है जी। तो लास्टली में सी क्या होगा, कंडक्टिंग सर्वे, ये, ये डाटा कंडक्टिंग सर्वे तीन नंबर।
ठीक है, फिर देखिए एक और क्वेश्चन अपने पास, a hospital conduct a study on the causes of sport injury, मतलब किसी को स्पोर्ट इंजरी, किसी को चोट लगा है, which data collection method would be appropriate for conducting this study. कौन सा डाटा हम लोग इसमें यूज़ करेंगे जो कि इसमें अप्रोप्रिएट बैठेगा। तो इसमें क्या होगा, सर्वे कर सकते हैं हम लोग, सर्वे करेंगे तब ना पता चलेगा किसका किसका किसको किसको स्पोर्ट इंजरी हुआ, तो कंडक्टिंग सर्वे। ठीक है, फिर लास्टली क्वेश्चन एंड यहाँ पार्ट वन खत्म होगा। A zoologist study the growth rate, क्या growth rate of chickens on different feeds. एक चिक-, चिकन्स है, अलग अलग उसको हम लोग खाना दे रहे हैं अलग अलग जगह पे, डिफरेंट फीड अलग अलग, which data collection method should be used, यहाँ पे कौन सा मेथड यूज होता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम लोग इसमें कैसे पता करेंगे, तो ग्रोथ रेट के बारे में बात कर रहा है चिकन्स का डिफरेंट फीड, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, मेजरमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे आ, खाना कहीं पे एक, एक, एक बार दे रहे हैं एक के जी, कभी दे रहे हैं पाँच सौ ग्राम, कभी दे रहे हैं दो सौ ग्राम, तो अलग-अलग मेजरमेंट में हम लोग खाना को दे रहे हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा आंसर, टेकिंग मेजरमेंट। तो चलिए मिलता है अब अगले video में, एंड इसका सेकंड पार्ट कुछ ही देर में, आई I mean mean, इसके बाद आ जाएगा मेरे चैनल पे, आप देख सकते हो। चलिए बाय बाय टाटा, और चैनल पे नए हो तो लाइक subscribe ज़रूर लगाएं।